देशवर के कुल सेव उतपादन की 21.5 दिन फीजदी पैदावार करने वाले हिमाचल में सेव बागवानी संकट के दोर पर गुजरी है जलवायू परिवतन की बज़ा से हर साल सेव की चिलिंग आवर्ज में कमियारी है जिसके चलते कम उन्चाईवल एक शित्रों में सेव की पैदावार में असर तो पड़ रहा है और साथ ही इसका आकार भी छोटा होता जा रहा है नौनी बिश्यविद्याले के परियावरन भीग्यान विभा के मुताबिक मौसम में बदलाग के चलते 1500 मीटर से लेकर 2000 मीटर तक की उन्चाईवाले एक शित्रों में सेव की बागवानी के लिए जितने चिलिंग आवर्ज की जुरूर्थ होती है वो मौसम में लगतार होरे बदलाग के चलते नहीं मिल पारी है जिसके चलते इन इलागों में सेव की बागवानी पर असर पड़ रहा है वो ही इन इलागों को विभाग नेसलहा दी है कि या तो वे कीवी और अनार जैसे फलों की पैदावार करे या फिर बिश्यविजाले दुवारा अनुवोधित सेव की लौ चिलिंग बेराइटी ही लगाएं बतादे की जलवायू परिवतन की बज़ा से बर्फ कम पड़ रही है जिसके चलते सर्टियों में तापमान कम नहीं हो रहा है यही कारण है की तापमान में गर्मी बढ़ने से हर साल सेव की चिलिंग आवर्ज में कमियारी है जिसके चलते 1500 मीटर से लेकर 2000 मीटर तक की हुँचाई वालेक शेत्रों में सेव की पैदावार पर असर पड़ रहा है सेव को जितनी चिलिंग आवर्ज की जरूरत होती है वो मौसम से लगतार हो रहे बदलाब के चलते नहीं मिल पारी है कुलों में इसका असर साफ देखा जा रहा है जिसमें लोग अब सेव को छोड़कर अनार और की भी लगाने लगे है